तो दोस्तों आज हम बताएंगे कि कम बोलने वाले लोगों में क्या-क्या खूबियाँ होते हैं। तो अगर आप एक कम बोलने वाले लोगों में से हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होने वाली है, क्योंकि आज आप अपने बारे में आठ ऐसे पॉइंट जानोगे जो अब तक आपको किसी ने नहीं बताया है। अगर आप एक कम बोलने वाले इंसान हो तो ज़रूर ये वीडियो फुल वॉच कर लीजिए, और अगर आप एक ज़्यादा बोलने वाले इंसान हो तो भी ये वीडियो आपको फुल वॉच करना ही चाहिए, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि कम बोलने की क्या-क्या फ़ायदे हैं और आप इसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करके कम बोलने वाला इंसान बन सकोगे और इससे आपका बहुत ज़्यादा लाभ होगा। ठीक है, तो कम बोलना सबसे ज़्यादा बेस्ट है और क्या-क्या खूबियाँ हैं अभी मैं आपको बता दी हूँ। चलिए फर्स्ट पॉइंट में आ जाते हैं। फर्स्ट जो पॉइंट है ये है दोस्तों, कम बोलने वाले इंसान हमेशा ज़्यादा समझदार होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कब मुझे क्या बोलना है। ऐसा नहीं कि बस मुझे बोलना है तो मैं बोले जा रहा हूँ बोले जा रहा हूँ। ठीक है, कोई भी इंसान अगर उसका कोई सर पैर ना हो ऐसी बातें करते रहे करते रहे तो सब उसको बेवकूफ़ समझते हैं, समझदार नहीं समझते हैं। और सच में जो इंसान समझदार होगा बिना ज़रूरत के एक शब्द भी नहीं बोलते हैं। तो इसी वजह से जो कम बोलने वाले होते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा समझदार होते हैं। तो ये हुई कम बोलने वाले लोगों की फर्स्ट खूबी। अब कम बोलने वाले लोगों की सेकंड खूबी में आ जाते हैं। जो लोग कम बोलते हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। अब क्यों, वो भी मैं आपको बता रही हूँ। जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं उनको इतना सोचना नहीं पड़ते कि हम क्या बोले क्या ना बोले, उसके मन में कुछ भी आए वो बोले जाते हैं बोले जाते हैं। और जो कम बोलते हैं ना उसको कम शब्दों में अपनी सारी थिंकिंग, अपनी सारी मन में जो भी चल रहा है सब चीज़ को रखना होता है, वो भी कम शब्दों में। इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट भी होते हैं। उनको पता होता है कि कितने कम शब्द में हम अपनी सारी बातें जो है ना सामने वाले को समझा सकें। तो आपको नहीं लगता कि ये एक इंटेलिजेंसी का लक्षण है? तो डेफिनेटली दोस्तों कम बोलने वाले लोग बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट भी होते हैं। अब ये है दोस्तों कम बोलने वाले लोगों की दूसरी खूबी। अब कम बोलने वाले लोगों की तीसरी खूबी में आ जाते हैं। तो दोस्तों कम बोलने वाले लोगों को इंसान बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अब क्यों करते हैं मैं वो भी आपको बताती हूँ। क्योंकि दोस्तों जब कोई भी इंसान कम बोलते हैं ना तब वो किसी को भी इरिटेट नहीं करता है, तब वो सामने वाले की ज़्यादा सुनते हैं। और आपको पता ही है कि ज़्यादा सुनने वाले इंसान को सभी पसंद करते हैं। तो जो कम बोलने वाले इंसान होते हैं तो ऑटोमेटिकली वो ज़्यादा सुनते हैं और सामने वाले को कभी भी ज़्यादा बोल बोल के इरिटेट नहीं करते हैं। और इस वजह से सामने वाले इंसान, चाहे उसके दोस्त हो, पार्टनर हो, कलीग्स हो, कोई भी हो, उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये हुई दोस्तों तीन नंबर खूबी। अब चार नंबर खूबी में आ जाते हैं कि कम बोलने वाले लोगों में क्या खूबी होती है। यह है दोस्तों लोग उनके रेस्पेक्ट भी करते हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कोई भी चीज़ अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो जाता है तो उसकी वैल्यू जो है ना वो गिर जाता है, डाउन हो जाता है। जो कम बोलने वाले लोग होते हैं ना उसकी बातें बहुत ही कम आता है। इस वजह से उनके हर एक बातें वैल्यूएबल होते हैं और जिसकी बातें वैल्यूएबल हो, लोग उसको रेस्पेक्ट ही करते हैं। इस वजह से kam bolne wale logo को हमेशा लोग रेस्पेक्ट की नज़र से देखते हैं और उनके हर एक बोली हुई बात को वैल्यूएबल समझते भी हैं और मानते भी हैं। चलिए पाँच नंबर खूबी में आ जाते हैं। जो लोग कम बोलते हैं वो बाकी लोगों के मुकाबले में ज़्यादा सफल होते हैं, क्योंकि दोस्तों जो कम बोलते हैं वो बेकार की बातें बोल के अपनी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। वो हमेशा अपने टाइम को जो है ना कोई काम में लगाते हैं, कोई ऐसे काम में लगाते हैं जिसमें उनका कोई नॉलेज बढ़े। वो खुद को अपग्रेड करने में समय स्पेंड करता है, ना कि बोल बोल के टाइम वेस्ट करने में। इस वजह से जो kam bolne wale log होते हैं ना वो बाकी के मुकाबले में ज़्यादा सफल होते हैं और बहुत जल्द सफल होते हैं। तो ये हुई दोस्तों पाँच नंबर पॉइंट। अब छः नंबर पॉइंट जो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ये है दोस्तों जो kam bolne wala insan है ना वो बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेबल होते हैं। मतलब आप उसको अपनी कोई भी राज वाली बात शेयर भी कर सकते हो, क्योंकि ये लोग बातों को राज की बात जो है ना उसको राज रखना जानते हैं। जो बड़बोले लोग होते हैं उनको आप कुछ भी कहो और बता दो कि ये बात किसी को बताना नहीं, वो जल्दी जाके तुरंत ही जाके किसी और को बता देंगे, क्योंकि उसके पेट में कोई बात जो है ना पचता नहीं है। लेकिन जो kam bolne wala insan होते हैं वो नेचर बाय नेचर वो कम ही बोलते हैं, तो उनको पता होता है बातों की वैल्यू। तो अगर आप उनको कोई भी ऐसा बात बताते हो जो कि राज रखना हो तो डेफिनेटली वो लोग उस बात को राज ही रखते हैं। तो इस मामले में kam bolne wale log बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेबल भी होते हैं। तो चलिए अब सात नंबर खूबी की तरफ चलते हैं। kam bolne wale log ना अकेले रहने में डरते नहीं हैं, वो अकेले रहना जानते हैं। जबकि ज़्यादा बोलने वाले लोग अकेले रहने के नाम से एकदम डर जाते हैं। उनको लगता है पता नहीं हम क्या करेंगे, किससे बातें करेंगे, एकदम वो पागलों की तरह हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों kam bolne wale log अकेले रहने से कभी नहीं डरते हैं और इन्हीं खूबियों की वजह से उसको बहुत ही जल्दी सक्सेस मिलती है। क्योंकि दोस्तों सक्सेस आपको कोई बाहर से नहीं देता है, आपको खुद को जान के, खुद को समझ के, खुद को कंट्रोल करके ही मेहनत करके सक्सेस की तरफ बढ़ना होता है। और जो लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, बात करके बहुत ज़्यादा लोगों के बारे में चर्चा करते हैं, वो खुद को ही भूले रहते हैं। और जैसे आप खुद को भूले रहोगे तो आप सक्सेस को हासिल कैसे करोगे। इस वजह से kam bolne wale log बहुत ही जल्दी, बहुत ही अच्छे से सक्सेसफुल हो जाते हैं, क्योंकि उनको खुद की पहचान होती है। जब आप खुद को जानोगे तभी, एकमात्र तभी आप सक्सेसफुल बन पाओगे। अब चलिए दोस्तों आठ नंबर पॉइंट पे आ जाता है लास्ट पॉइंट, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यह है दोस्तों, आपने कभी ख्याल किया होगा कि आपके लाइफ के जितने सारे झंझट होते हैं, जितने सारे मुसीबतें आते हैं, प्रॉब्लम होती हैं, सारी चीज़ आपके बोलने की वजह से होता है। मतलब आप कुछ ऐसा बोल दिए जिस वजह से सामने वाला बुरा मान गया, झगड़ा हो गया, रिलेशन ख़राब हो गया, इस तरह से। मतलब 99% झमेला आपके बोलने की वजह से होता है। मतलब आप अगर बात करना बंद कर दो तो 99% झमेला आपका तत्क्षण ख़त्म हो जाता है। तो इस वजह से जो kam bolne wale insan होते हैं ना, उसके दुश्मन भी कम होते हैं। एक कहावत है कि गूंगे की कोई दुश्मन नहीं होता है। वैसे दोस्तों जो kam bolne wale insan होते हैं वो हर बात थोड़ा सा सोच के बोलते हैं, ठीक है, और इस वजह से उनका दुश्मन भी कम होते हैं। तो आप अगर kam bolne wale insan हो तो बहुत ही बढ़िया बात है, और अगर आप बहुत ज़्यादा बोलने वाले इंसान हो तो आपको डेफिनेटली एक kam bolne wale insan बनना ही चाहिए, तभी आप अपने लाइफ को अच्छे से जान पाओगे, खुद को समझ पाओगे और सक्सेस को बहुत ही आसानी से हासिल कर पाओगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को सब में शेयर कर दो ताकि सबको मदद मिले, और ऐसे वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।